प्रिय विद्यार्थियों, मैं दिग्विजय, सहाचार्य प्राणीशास्त्र। आज का व्याख्यान का विषय रहेगा कैपेसिटेशन, निषेचन क्षमता या योग्यता किस प्रकार से शुक्राणु अपने आप को निषेचन क्षम्य बनाता है, योग्यता अर्जन करता है, उसके बारे में आज अपन चर्चा करेंगे। इसे अंग्रेजी में कैपेसिटेशन कहते हैं। तो capacitation is a process whereby the glycoproteins coat is modified and the semen proteins are removed from the surface of the sperm. इसका हिंदी अनुवाद, योग्यतार्जन या निषेचन क्षमता एक क्रिया होती है जिसमें ग्लाइकोप्रोटीन कवच में परिवर्तन होता है और शुक्राणु प्रोटीन्स भी शुक्राणु सतह से हटते हैं। एक जाति विशेष के शुक्राणु ही उस जाति के अंडाणु से निषेचित करते हैं, हम सबको ये मालूम है। इस क्रिया को निषेचन क्षमता या योग्य तार्जन कहते हैं। अगर साधारण शब्दों में कहा जाए तो अंग्रेजी में to acquire the capacity to fertilize an egg is capacitation, कि वो सिर्फ अंडाणु को निषेचित करने की जो क्षमता अर्जित करता है उस प्रोसेस को योग्य तार्जन कहते हैं। नर के जनन मार्ग द्वारा जब ये निकलता है तो उस मार्ग के अंदर अग्रभाग पर कोलेस्ट्रॉल की परत इसके चारों तरफ शुक्राणु के जम जाती है, एक नई परत बन जाती है। आगे चित्र आएगा, उस चित्र में आपको और अच्छी तरह से समझाने का प्रयास करूंगा। तो ये जो परत बन जाती है इसके कारण से ये कुछ समय के लिए निषेचन हेतु अशक्त हो जाता है। जब यह मादा जनन तंत्र में प्रवेश करता है उसके पश्चात कोलेस्ट्रॉल की यह परत धीरे धीरे घुलती है, हटती है और अंडाणु से जो प्राप्त हो रहे सिग्नल्स है, जिसे कीमोटैक्सिस कहते हैं अंग्रेजी में, वो प्रक्रिया धीरे धीरे शुरू होती है और ये अंडाणु के सिग्नल्स को धीरे धीरे ग्रहण करता है, उसके जो संकेत आ रहे हैं उनको ग्रहण करता है और ये निषेचन हेतु अपने उस रास्ते में आगे बढ़कर और एक्रोसोम अब परत हटने के बाद में ये अब योग्यता अर्जित कर लेता है फर्टिलाइजेशन हेतु। अलग-अलग जीवों के अंदर ये कैपेसिटेशन की अवधि में विविधता पाई जाती है। जैसे रैबिट के अंदर छः घंटे, चूहे माइस में एक घंटा, मनुष्यों में सात घंटा योग्य योग्यता अर्जन का समय लगता है। हम शरीर के बाहर, जिसे इन विट्रो कहते हैं, उसमें भी ये कैपेसिटेशन अर्जित कर सकते हैं। जैसे रैबिट के अंदर बीटा अमाइलेस के ट्रीटमेंट द्वारा हम ये क्षमता अर्जित कर सकते हैं। ये पूरा प्रोसेस जो हुआ कैपेसिटेशन का, इसका महत्व क्या है, सिग्निफिकेंस क्या है, ये क्यों इतना लंबा ये प्रोसेस हुआ? हम सबको मालूम है विज्ञान के अंदर कोई भी क्रिया बिना कारण नहीं होती, कोई ना कोई उस क्रिया का महत्व होता है, कोई उद्देश्य होता है, तभी वो घटती है। इसलिए गाइटन ने 1986 के अंदर इसकी खोज की और उसने कहा कि एक्रोसोम बहुत ही पावरफुल हाइड्रोलाइटिक और प्रोटियोलाइटिक एंजाइम्स पाए जाते हैं और ये अगर जनन तंत्र में से गुजरेंगे तो उस तंत्र को नष्ट कर देंगे। इसलिए जब शुक्राणु जनन, नर जनन तंत्र से चलते हैं तो इनके चारों ओर कोलेस्ट्रॉल की एक परत का अस्तर कर दिया जाता है, जिसके कारण से ये किसी भी प्रकार से जो नर जनन अंग है उनको नुकसान ना पहुंचाए। और जब ये मादा जनन अंगों में पहुंचते हैं तो ये कोलेस्ट्रॉल की परत धीरे-धीरे हटती है और इन ये निषेचन क्षमता अर्जित करते हैं, जिसे हमने योग्यता अर्जन कही है। ये तो था इसके बारे में एक थ्योरेटिकल। अब अब मैं आपको डायग्राम्स के माध्यम से इसको समझाने का प्रयास करूंगा। तो ये तो वही प्रोस जो परिभाषा जो शुरू में मैंने बताई थी वही परिभाषा है। इसके बाद में ये डायग्राम मैंने सामने जो रखे हैं, ये नर शुक्राणु है। ये जब टेस्टिस से रिलीज़ होता है तब आप देख सकते हैं इसको। उसके बाद में जब ये नर जनन अंगों से गुजरता है तो इसके ये हरे रंग में दर्शाए गए ये कोलेस्ट्रॉल की परत है। और जब ये मादा जनन अंग में निषेचन क्षमता अर्जित कर लेता है, तब ये इस प्रकार हो जाता है, ये कोलेस्ट्रॉल की परत सारी हट जाती है। ये भी वही दर्शा रहा है कि फिजियोलॉजी ऑफ स्पर्म में किसी मॉर्फोलॉजी और फिजियोलॉजी ऑफ स्पर्म में कोई खास मॉर्फोलॉजी यथावत रहती है और सिर्फ एक इसकी मोबिलिटी है, ये हाइपर एक्टिव हो जाता है, वो होती है। और कैपेसिटेशन होने के पश्चात ही जोना पेलुसिडा से ये अंदर प्रवेश कर सकता है। ये डायग्राम भी वही बताया गया है और इसके अंदर मैं ये तो अंडे का बताया है, ये स्पर्म का बताया है, ये इन चीज़ों की ओर थोड़ा सा आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूँगा कि क्या-क्या प्रोसेस में चेंज होता है, वो सारा इस डायग्राम में आपको स्पष्ट दिखाई देगा। बजाय थ्योरेटिकल आप इस डायग्राम फॉर्म में लिखेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसमें कोलेस्ट्रॉल की परत का हटना, कैल्शियम इन्फ्लक्स का बढ़ना, एक्रोसोम पीएच का बढ़ना, सॉल्युबल एडेनाइल साइक्लेज का बढ़ना, प्रोटीन काइनेज ए और सी का बढ़ना और ट्रायोसिन फॉस्फोराइलेशन इसकी भी मात्रा बढ़ना, ये सारा उसको ये अर्जित करते हैं। इस प्रकार से इसको निषेचन क्षम्य बनाते हैं। उसके बाद में और थोड़ा सा डिटेल में जाएंगे तो आपको ये एडेनाइल साइक्लेज, जैसा मैंने कहा साइक्लिक एएमपी का लेवल बढ़ता है, तो ये लेवल बढ़ा हुआ साइक्लिक एएमपी का किस प्रकार से बढ़ता है, ये एडेनिलेट साइक्लेज है, उसके दौरान से एएमपी से साइक्लिक एएमपी बनेगा, किस प्रकार से प्रोटीन काइनेज पीके, पीटीपी, पीके, ये कैपेसिटेशन की प्रक्रिया बढ़ती है और ये अपने किस प्रकार से के प्लस के इन्फ्लक्स से जो मैंने आपको कहा था उसके द्वारा ये कैपेसिटेशन की प्रक्रिया में मदद करता है। ये भी डायग्राम उसी चीज़ को दर्शा रहा है जिसके अंदर किस प्रकार से बढ़ी हुई दर ट्रायोसिन फॉस्फोराइलेशन की है वो दर्शा रही है इस डायग्राम के अंदर। ये आपके लिए इतने महत्व का नहीं है, लेकिन एक आपको मात्र दिखाने के लिए। ये अब अपना आखिरी में जो मैंने दर्शाया है ये अपना पूरा समराइज्ड फॉर्म है कि कैपेसिटेशन के अंदर हुआ क्या क्या, ये किस प्रकार से इसने योग्यता अर्जन की है। ये पूरा डायग्राम अगर डिटेल से देखेंगे कि कैल्शियम में वृद्धि होती है, ट्रायोसिन फॉस्फोराइलेशन होता है, मेम्ब्रेन डिस्टेबलाइज होती है, इंक्रीज सेलुलर पीएच होता है, इन्फ्लक्स ऑफ कैल्शियम और कार्बोनेट आयंस होता है, हाइपरपोलराइजेशन ऑफ प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है, इंक्रीज साइक्लिक एएमपी, कोलेस्ट्रॉल किस प्रकार से इसके ऊपर से जो परत होती है वो हटती है। ये सारे मिलाकर ये जब हाइपर एक्टिव होगा, इसकी मोबिलिटी ये तेज गति से अपने को चला पाएगा। ये भी इसकी एक खूबी होती है कि इस capacitation के दौरान में इसकी गति भी बहुत बढ़, अत्यधिक बढ़ जाती है। तो ये सारा इस शुक्राणु को निषेचन हेतु समय बनाता है। अब ये आज मैंने आपका अलग से टॉपिक लिया है, लेकिन इसको जब मैं निषेचन करूंगा, निषेचन की पांच जो क्रियाएं हैं, क्रिया विधि के अंदर पांच है, उसके अंदर भी आएगा, लेकिन क्योंकि ये एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक होता है, अलग से प्रश्न आता है, इसलिए मैंने ये अलग से आप लोगों के लिए डिस्कस किया है। इसका मैं असाइनमेंट भी दूंगा, आप उन प्रश्नों की ओर भी गौर करेंगे और आशा करता हूँ कि आप उनको भी सॉल्व करेंगे। धन्यवाद।